हर रिश्ते में अमृत बरसेगा, शर्त इतनी है कि प्रेम करो पर साजिश नहीं। प्रेम सब कुछ सह लेता है पर उपेक्षा नहीं सह सकता। कुछ लोग बाहर से जितना खूबसूरत होते हैं उतने ही अंदर से जहरीले होते हैं। आपको कितने लोग पहचानते हैं ये मायने नहीं रखता, बल्कि किस वजह से पहचानते हैं वो बहुत मायने रखता है। कुछ लोग किस्मत की तरह होते हैं जो दुआ से मिलते हैं, और कुछ लोग दुआ की तरह होते हैं जो किस्मत बदल लेते हैं। कभी कभी हम जीत कर भी वो नहीं सीखते जो हार कर सीख जाते हैं। शिकायत छोड़िए, शुक्रिया अदा कीजिए। आपके पास जितना है ना जाने कितनों के पास उतना भी नहीं है। तलाश ना करो अच्छे इंसान की, खुद अच्छे इंसान बन जाओ, शायद तुमसे मिलकर किसी की तलाश खत्म हो जाए। अपनी गलती भी मानना सीखो, क्योंकि हमेशा सामने वाला ही गलत नहीं होता। मन की सोच सुंदर है तो सारा संसार सुंदर नजर आएगा। जिंदगी में कभी भी अपने किसी हुनर पे घमंड मत करना, क्योंकि पत्थर जब पानी में गिरता है तो अपने ही वजन से डूब जाता है। किसी का भला ना हो सके तो बुरा भी मत करो, क्योंकि दुनिया कमज़ोर है लेकिन दुनिया बनाने वाला नहीं। साथ छोड़ने वाले को सिर्फ बहाना चाहिए, जो निभाना चाहते हैं वो मौत की दहलीज तक साथ नहीं छोड़ते। इंसान की परेशानियों की केवल दो ही वजह है, वो भाग्य से अधिक उम्मीद करता है और समय से पहले चाहता है। सुई जब चलती है तो बेहतरीन पोशाक बनाती है। हर चुभने वाले चीज़ का मकसद बुरा नहीं होता। अकेले रहना बहुत सही है, बजाय उन लोगों के साथ रहना जो आपको महत्व नहीं देते। कोई सराहना करे या निंदा, दोनों अच्छे ही है, क्योंकि प्रशंसा प्रेरणा देती है और निंदा सावधान होने का अवसर।
किसी के साथ अच्छे समय में बैठना बहुत सरल है, परंतु मुश्किल घड़ी में साथ खड़े रहना बहुत कठिन है। जो तुमसे तंग आ जाए उसे छोड़ दो, क्योंकि बोझ बन जाने से याद बन जाना बेहतर होता है। जो लोग दूसरों को हर समय नीचा दिखाते रहते हैं, उनको ये एहसास नहीं है कि वो ऐसा करके खुद कितना नीचे गिर रहे हैं। जो रिश्ता आपसे आपका स्वाभिमान छीन ले, वो रिश्ता रिश्ता नहीं, घुटन है। जिस प्यार में सम्मान ना हो, वो प्यार प्यार नहीं, चुभन है। जिंदगी में कुछ फैसले बहुत सख्त होते हैं और यही फैसले जिंदगी का रुख बदल देते हैं। किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप किन हालातों में जी रहे हो, आपको खुद ही अपने हालात बदलने होंगे। किसी के लिए भी खुली किताब मत बनो। टाइम पास का दौर है, पढ़कर फेंक दिए जाओगे। ईश्वर हमें कभी सजा नहीं देते, हमारे कर्म ही हमें सजा देती है। इसलिए कर्म सोच समझ कर कीजिए। तो दोस्तों, वीडियो आपको कैसी लगी नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। अच्छी लगी हो तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें।